Hello students, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं reverse osmosis and water purification, यानी reverse osmosis पढ़ेंगे हम लोग और reverse osmosis के माध्यम से वाटर का purification किस प्रकार से होता है वो आज के इस वीडियो में समझेंगे। तो सबसे पहले ये reverse osmosis होता क्या है इसे समझें। तो इससे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि OSMOSIS होता क्या है। तो चलिए फटाफट से एक क्विक रिव्यू OSMOSIS के ऊपर कर लेते हैं। तो OSMOSIS के अंदर क्या होता है? The flow of solvent molecules through semi permeable membrane from a region of low to high solute concentration. तो मान लेते हैं ये दोनों बीकर में इस वाले बीकर के अंदर सॉल्यूट की मात्रा कम है, जिसके कारण जो सॉल्यूशन है यहाँ पे वो लो कंसंट्रेशन वाला सॉल्यूशन है, और यहाँ पे मान लेते हैं सॉल्यूट की मात्रा को ज़्यादा कर दिया गया है, तो जिसके कारण यहाँ पे जो सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन है वो हायर कंसंट्रेशन वाला सॉल्यूशन है। ठीक है, तो मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट किधर से किधर होगा? तो लोअर साइड का जो सॉल्वेंट है वो हायर साइड के सॉल्यूशन की तरफ चला जाएगा थ्रू सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, क्योंकि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन क्या करता है, सिर्फ सॉल्वेंट पार्टिकल्स को ही अलाउ करता है अपने अंदर से जाने के लिए, और सॉल्यूट के मॉलिक्यूल बड़े-बड़े होते हैं इसलिए वो इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के पार नहीं हो पाते हैं। ठीक है, तो लो कंसंट्रेशन वाला सॉल्यूशन जिधर भी रहेगा उधर से मूवमेंट हो जाएगा सॉल्वेंट का हायर कंसंट्रेशन वाले सॉल्यूशन की तरफ। ठीक है, समझ में आ गई बात। तो इतना तो हम लोगों ने OSMOSIS के बारे में समझ लिया। तो अब हम लोग अब आसानी से reverse osmosis को समझ सकते हैं, क्योंकि reverse osmosis नाम से ही लग रहा है कि OSMOSIS का जस्ट उल्टा। तो चलिए इसका डेफिनेशन देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे reverse osmosis, the direction of osmosis can be reversed if pressure larger than the osmotic pressure is applied to the solution side. दूसरा पॉइंट देख लेते हैं, that is now the pure solvent flows out of the solution through the semi permeable membrane. This phenomenon is called reverse osmosis. ठीक है, अब हम इसी दोनों स्टेटमेंट को अब हम अच्छे तरीके से एक सिस्टम के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, जिससे हमें अच्छी तरीके से reverse osmosis समझ में आ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए reverse osmosis के लिए हमने एक सिस्टम को बनाया है। इसे समझने के लिए देखिए यहाँ पे सिस्टम को दो खंडों में विभाजित किया है थ्रू सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के माध्यम से, ठीक है। यहाँ पे क्या है, एक तरफ है हमारा फ्रेश वाटर, मतलब बिल्कुल शुद्ध पानी है, और दूसरे तरफ है साल्ट वाटर। अब यहाँ पे reverse osmosis के माध्यम से ये साल्ट वाटर फ्रेश वाटर में कैसे कन्वर्ट होता है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेश वाटर है तो यहाँ पे OSMOSIS क्या था कि लो कंसंट्रेशन से सॉल्वेंट का मूवमेंट हो रहा था हायर कंसंट्रेशन वाले सॉल्यूशन की तरफ। तो, तो OSMOSIS की अगर बात कहें तो ये जो फ्रेश वाटर है और ये जो साल्ट वाटर है, तो कंसंट्रेशन ये साल्ट वाटर में ज़्यादा है, तो OSMOSIS अगर हो रहा है तो मूवमेंट ऑफ फ्रेश वाटर किस साइड होना चाहिए, इस साइड जाना चाहिए, ठीक है। तो फिर क्या होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर हमने पढ़ा है कि जब लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन के तरफ जब सॉल्वेंट का मूवमेंट होता है तब यहाँ पे प्रेशर लगाया जाता है। देखिए यहाँ पे पिस्टन लगा दिया गया है, पिस्टन के द्वारा जब प्रेशर लगाया जाता है तो तब तक प्रेशर लगाया जाता है कि जब तक कि मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट पार्टिकल्स रुक ना जाए, ठीक है। जो मूव कर रहा था लो कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की तरफ, तो उतना प्रेशर लगा देने से क्या हो गया, सॉल्वेंट पार्टिकल्स का मूवमेंट थम गया। अब यहाँ पे तो जितना प्रेशर लगाने पर मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट पार्टिकल्स का रुक जाना क्या हो जाता है, वो ऑस्मोटिक प्रेशर कहलाता है। अब यहाँ पे क्या होगा, और ज़्यादा जब हम ऑस्मोटिक प्रेशर से भी ज़्यादा प्रेशर लगा दें इस पिस्टन के ऊपर, तो फिर क्या होगा, तो इस साइड का जो सॉल्वेंट पार्टिकल है इधर ज़्यादा प्रेशर लग रहा है, तो अब जो डायरेक्शन होगा सॉल्वेंट का जस्ट अपोजिट हो जाएगा, यानी हायर कंसंट्रेशन से अब सॉल्वेंट का मूवमेंट किस तरफ हो गया, लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जा रहा है, ठीक है। लेकिन OSMOSIS की जो प्रक्रिया है वो स्पॉन्टेनियस होता है, ठीक है, वो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होता है, वो नेचुरल होता है, उसके ऊपर कोई सिस्टम के ऊपर कोई प्रेशर वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब reverse osmosis करते हैं तो ये नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होता है, ठीक है। अब नॉन स्पॉन्टेनियस मतलब कि इस पर एक्स्ट्रा प्रेशर लगाकर हमें इसको मजबूर करते हैं सॉल्वेंट को अपोजिट डायरेक्शन में जाने के लिए। जब इधर से जब ज़्यादा अधिक प्रेशर लगेगा तो सॉल्वेंट का मूवमेंट अब इस साइड होगा, ठीक है। पहले प्रेशर लगा तो ऑस्मोटिक प्रेशर बना, तो मूवमेंट ऑफ ऑस्मोटिक प्रेशर के माध्यम से इस साइड से जो सॉल्वेंट का मूवमेंट हो रहा था वो रुक जाता है। और ज़्यादा जब एक्स्ट्रा प्रेशर लगाए, यानी ऑस्मोटिक प्रेशर से जब भी ज़्यादा, यानी ऑस्मोटिक प्रेशर से भी जब ज़्यादा प्रेशर लगा तो सॉल्वेंट का मूवमेंट अब उस साइड ना होके इस साइड से वापस, मतलब कि ये जस्ट अपोजिट OSMOSIS का जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में। तो इसी प्रकार जब इसमें साल्ट वाटर है तो सॉल्यूट का मूवमेंट नहीं होगा क्योंकि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन सिर्फ सॉल्वेंट को ही अलाउ करता है जाने के लिए, ठीक है। तो मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट ही हो रहा है, यहाँ भी ऑस्मोसिस की प्रक्रिया हो रही है लेकिन जस्ट अपोजिट हो रहा है, सॉल्वेंट का ही मूवमेंट हो रहा है लेकिन जस्ट अपोजिट हो गया। ये हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ अब जा रहा है। अब, अब क्या होगा कि यहाँ पे जब ज़्यादा प्रेशर लग गया, ये मान लेते हैं साल्ट वाटर है, ज़्यादा प्रेशर लगा तो मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट यानी फ्रेश वाटर जो है वो इधर आ गया और नमक इसी साइड या फिर जो भी इम्प्योरिटी है इस सिस्टम के अंदर वो इसी साइड रह गया, यानी सॉल्यूट जो भी है वो इस साइड रह गया, फ्रेश वाटर इधर आ गया। और यहाँ से ये जो नल लगा है इसके माध्यम से आप यहाँ पे कंटेनर में इसे कलेक्ट कर सकते हैं इस फ्रेश वाटर को, ठीक है। इसी को हम लोग घर में RO के नाम से जानते हैं, जो कि घर में लगाया जाता है वाटर को purification करने के लिए। तो यही एक reverse osmosis के माध्यम से ही वाटर का purification होता है, ठीक। तो आजकल अधिकांश घरों में ये reverse osmosis यानी कि RO लगाया जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये जो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है वो होता है सेलुलोज एसीटेट का बना हुआ है, ठीक है। और सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन नेचुरली भी बनता है और ये सेलुलोज एसीटेट जो है वो मानव निर्मित है यानी कृत्रिम है, ठीक है। सेलुलोज एसीटेट का ही इस्तेमाल इसलिए किया जाता है क्योंकि यह एक ऐसा सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है जो काफ़ी मजबूत होता है, क्योंकि जब हम इधर से जब प्रेशर जब लगाया जाता है तो इस पर सेलुलोज एसीटेट यानी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन पर भी प्रेशर ज़्यादा लगेगा। अगर ज़्यादा प्रेशर लगेगा, अगर ये मेम्ब्रेन अगर कमज़ोर होगा तो वो क्या हो सकता है, फट सकता है। और फटने के कारण क्या होगा, फिर से ये, ये जो Filtration का काम हो रहा था वो नहीं होने पाएगा। साथ साथ सॉल्वेंट के साथ साथ सॉल्यूट के भी पार्टिकल आ जाएंगे, तो फिर यहाँ से फिर वही साल्ट वाटर ही इधर भी मिलेगा। तो इसलिए फट ना जाए, इसीलिए जो यहाँ पे जो सेमी परमिएबल का इस्तेमाल करते हैं वो सेलुलोज एसीटेट का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ देखिए cellulose acetate is permeable to water but impermeable to impurities and ions present in sea water, यानी समुद्र के जल को इस RO के माध्यम से यानी reverse osmosis के माध्यम से इसे purification किया जाता है। और ये जो सेलुलोज एसीटेट जो है यानी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन जो है वो सिर्फ वाटर को अलाउ करता है अपने अंदर से जाने के लिए, यानी सॉल्वेंट हमारा क्या है, वाटर है, तो उसी को अलाउ करता है और बाकी जितने भी गंदगी है इस पानी के अंदर उसे रोक लेता है, ठीक है। आयन हो गया, इम्प्यूरिटी जितना भी है वो इसी तरफ रोक लेता है, बाकी प्योर वाटर को इस साइड आने देता है, ठीक है। समझ में आ गई बात। और इसी RO और या फिर कह सकते हैं इसी reverse osmosis का यूज जो होता है वो जो समुद्री जल है उसका purification करने के लिए किया जाता है, ठीक है। और बहुत सारे देश भी क्या कर रहे हैं, ये RO का प्लांट लगा रहे हैं अपने अपने देशों में, ताकि उन्हें अपने देश के अंदर शुद्ध वाटर यानी कि प्योर वाटर की पूर्ति हो सके, ठीक है। भले ही हमारे घरों में जो RO लगता है वो जो सिस्टम है वो देखने में इस तरह का नहीं होता है, लेकिन जो प्रिंसिपल है बिल्कुल इसी प्रिंसिपल पे काम करता है, reverse osmosis के प्रिंसिपल पे ही काम करता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, thank you.